नमस्कार और प्रणाम आप सभी बक्सर जिले वासियों को। मैं मनोज कुमार बक्सर जिले के कोरोना अपडेट के साथ एक बार फिर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। अभी मैं ये कह सकता हूँ कि बक्सर में कोरोना विस्फोट हुआ है और मैं बहुत ही दुखी मन से आप तक ये सूचना पहुंचाना चाहूँगा कि बक्सर जिले का नावानगर प्रखंड का नाम आपने सुना होगा। इस नावानगर प्रखंड से एक साथ एक दिन में 10 लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, एक दिन में, बिल्कुल अभी का समाचार है, एक दिन में 10 लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है और ये सभी के सभी नावानगर प्रखंड से हैं। नावानगर प्रखंड के विभिन्न गांवों के ये लोग हैं जो कि पॉजिटिव पाए गए हैं, जिनकी सूची भी आप तक मैं पहुंचाना चाहूंगा। इनकी सूची इस प्रकार से है कि दो लोग रूप सागर से हैं, एक वासुदेवा से, एक अतमी से, एक कड़सर से, एक डेहरी से, एक भटौली, एक बाबूगंज इंग्लिश, एक बेलाव और एक रेवटिया। ये कुल मिलाकर 10 लोग पॉजिटिव हैं। इन 10 पॉजिटिव में जो सबसे चिंता का विषय है वो ये है जो मैं आपको बता रहा हूं कि इनमें से 7 लोग होम क्वारंटीन पर थे। आप समझ सकते हैं ना, होम क्वारंटीन पर मतलब कि वो बाहर से आने के बाद उनको सरकारी केंद्रों पर, क्वारंटीन केंद्रों पर नहीं रखा गया था, बल्कि उनको घर के घर पर उनको क्वारंटीन रहने को कहा गया था। अभी आप जानते हैं कि बक्सर जिले में लॉकडाउन में छूट दी जा चुकी है। कंटेनमेंट जोन को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे जगहों पर पूरी छूट है। अब होम क्वारंटीन पर जो 7 लोग पॉजिटिव पाए गए हैं, अब चिंता का विषय ये है कि क्या वो पूर्णतः अपने आप को क्वारंटीन किए हुए थे। अब प्रशासन के लिए और बक्सर जिले वासियों के लिए और ख़ास तौर से नावानगर प्रखंड के लोगों के लिए बहुत ही चिंता का विषय है। अब अवश्य प्रशासन ये कोशिश करेगी कि उनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करेंगे और ये पता लगाने की कोशिश करेंगे कि जो 7 लोग होम क्वारंटीन पर थे कहीं वो किसी के संपर्क में तो नहीं आए होंगे। और हमारे यहाँ जिस प्रकार से छूट मिली हुई है, सभी लोग मार्केट जा रहे हैं, मार्केट खुल गए हैं, बसेज और गाड़ियाँ चलनी शुरू हो गई है, लोग अपने प्राइवेट गाड़ी से इधर उधर आ जा रहे हैं। ऐसी परिस्थिति में अगर भूलवश भी होम क्वारंटीन वाले लोग अगर किसी से मिले जुले होंगे तो आने वाले दिनों में और भी कुछ बुरा रिजल्ट हमें सुनने को मिल सकता है। ईश्वर से प्रार्थना होगी कि कोई ऐसी रिजल्ट हमें ना सुनने को मिले और ये जो 7 लोग पॉजिटिव आए हैं यहीं तक सीमित हो, इनका कोई और संपर्क में आने वाला व्यक्ति पॉजिटिव ना हो। इसके अलावा 3 लोग और पॉजिटिव है जो कि सरकारी केंद्रों पर क्वारंटीन किए गए थे। अभी क्वारंटीन सेंटर्स को बंद किया जा रहा है और प्रवासियों का आना अभी भी जारी है और उनको अपने घर लौटना ही है, उनको आना ही है बिहार में, बिहार से अलग अलग ज़िलों में। 15 जून से सरकार ने ऐसा डिसीजन किया है कि जितने भी सरकारी स्कूल पर क्वारंटीन केंद्र बने हैं उनको बंद कर दिया जाएगा। ऐसे में निसंदेह बक्सर जिलेवासी इस बात को लेकर चिंतित अवश्य होंगे कि अगर ऐसे ही रिपोर्ट्स पॉजिटिव आते रहें तो बहुत ही कम लोगों से ऐसी आशा की जा सकती है कि उनको होम क्वारंटीन पर रहने को कहा जाए और वो पूरी तरीके से क्वारंटीन रहे। ऐसी पूरी आशंका है कि वो इधर उधर जाएंगे, लोगों से मुलाकात करेंगे, घूमेंगे और ऐसे में संक्रमण की आशंका और भी अधिक बढ़ जाएगी। बस हम यही कहना चाहेंगे इस वीडियो के माध्यम से बक्सर जिले वासियों के लिए कि आप ये पॉजिटिव्स आते हुए रिपोर्ट्स को सुनकर और देखकर कम से कम अभी भी आप सचेत रहें। dumraon की सड़कों पर जो हमने वीडियो बनाई घूमकर, हमने देखा केवल 10 प्रतिशत लोग ही ऐसे दिखाई दिए जो कि अपने मुंह को ढक कर चल रहे थे या मास्क लगाए हुए थे या गमछा का प्रयोग कर रहे थे। 90 प्रतिशत लोगों ने कुछ नहीं लगा रखा था और ये प्रमाणित कर रहा है कि हमको ऐसा लग रहा है कि अब कोरोना समाप्त हो गया है और हम पूर्ण रूप से सुरक्षित हो गए हैं। अभी कुछ दिनों पहले जैसे छठ घाट पर भीड़ लगता है, वैसे कोरोना की पूजा करने के लिए लोगों ने भीड़ जुटा दी। यह कहीं ना कहीं हमारी बहुत ही बड़ी लापरवाही है और इसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ सकता है। अभी भी जब आप सड़क पर जा रहे हैं, बसेज में जा रहे हैं, कहीं पर ट्रैवल कर रहे हैं, मार्केट में खरीदारी करने जा रहे हैं, आप कोशिश करें एकदम सबसे दूर रहने की कोशिश करें, किसी के टच में ना आए। भागो, कोई नहीं जानता है कौन पॉजिटिव निकले और आप उससे संक्रमित हो जाएं। इसीलिए मेरा आप सभी से निवेदन होगा कि प्रशासन की बताई गई बातों का पालन करें और प्रशासन अगर कुछ नहीं बताती है फिर भी आप पालन करें, क्योंकि ज़िंदगी हमको अगर बचानी है तो मैं प्रशासन की बातों पर डिपेंड क्यों करूंगा, मैं खुद पर डिपेंड करूंगा, सेल्फ डिसिप्लिन का पालन करूंगा। आप सभी के स्वास्थ्य की हम कामना करते हैं, आप सकुशल रहें, सुरक्षित रहें और कोशिश करें कि भीड़ से बचें और मास्क का प्रयोग करें, हैंड को हमेशा वॉश करें और सैनिटाइज़र का यूज़ करें। Thank you so much.